Subscribe to my channel Suraj Prakash for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक 11th generation laptop के बारे में जो दोस्तों लेनोवो हाल ही में लॉन्च कर दिया है, Lenovo Yoga Slim 7i। जानते हैं इसके कुछ फीचर्स के बारे में और ये कैसे डिफर करता है अपने 10th generation वाले प्रोडक्ट के साथ में। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं दोस्तों, इसका जो आपको 10th generation वाला प्रोडक्ट है आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा, लेकिन एक खास बात 11th generation में आपको देखने को मिलती है कि यहाँ पे आपको जो है जैसे कि 10th generation में एनवीडिया के MX350 वाले ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाते हैं, 11th generation में आप लोगों को देखने को नहीं मिलते हैं क्योंकि इसकी कोई जरूरत नहीं है। इस बार 11th generation के जो इंटेल के प्रोसेसर्स हैं i5 और i7, वहां पे आपको इंटेल XE graphics देखने को मिल जाता है, जो कि सोर्सेस क्लेम कर रहे हैं कि वो भी उतना ही पावरफुल है जितना एनवीडिया MX350 आपको देखने को मिलता है। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है दोस्तों कि ये जो लेनोवो ने किया काफी ज्यादा सही किया, लेकिन इसकी वजह से एक और चीज आप लोग नोटिस करेंगे दोस्तों, ये इस बार जब इंडिया में लॉन्च होगा तो आपको जो है काफी ज्यादा सस्ते प्राइस में देखने को मिल जाएगा। अगर मैं 10th generation वाले Yoga Slim 7i की बात करूं तो i5 का आपको पड़ जाता है अराउंड 80 के और i7 का आपको पड़ जाता है फ्रेंड्स अराउंड 90 के। तो कहीं ना कहीं आप लोग मान सकते हैं दोस्तों कि ये वाला जब 11th generation processor के साथ में लॉन्च होगा तो ये i5 वाला आपको 70 के का पड़ जाएगा और जो i7 वाला है वो कहीं ना कहीं 80 के का आपको देखने को मिल जाएगा। इंडिया में उतने ज्यादा मॉडल लॉन्च नहीं होते हैं दोस्तों, कुछ बेसिक कॉन्फ़िगरेशन ही जो है मुश्किल से 2 या 3 ही इसकी लॉन्च होती है, तो आपको कहीं ना कहीं 10,000 का प्राइस गैप देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं इसके वेट की। वेट आपको जस्ट 966 ग्राम देखने को मिल जाता है दोस्तों, जबकि 10th generation वाला है वो आपको अराउंड 1.54 केजी आपको देखने को मिलता है, क्योंकि इस बार जो है दोस्तों लेनोवो ने अपना खुद का सेकंड जनरेशन वाला मटेरियल यूज किया हुआ है, उनका खुद का पेटेंटेड है, तो इस वजह से जो है आप लोग पाएंगे कि जो वेट है ऑलमोस्ट 40% इसका कम हो चुका है। तो मेरे ख्याल से ये तो एक बहुत बड़ी बात होती है। रैम ऑप्शंस की बात करूं तो इस बार भी आपको अप टू 16 जीबी देखने को मिल रहा है। DDR4X RAM आपको देखने को मिल जाती है friends, up to 1 terabyte of SSD। यानी इंडिया में जो लॉन्च होंगे आपको उसमें 8, 512, 16, 1 टेराबाइट ऐसा वाले ऑप्शन कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएंगे। बात करता हूं दोस्तों इसके स्क्रीन की, एक बहुत बड़ा अपडेट जो कि यहाँ पे 10th generation में 11th generation पे जाने पे अपने को देखने को मिलता है वो है क्वाड HD screen. 13 inch का आपको QHD panel देखने को मिलता है जो कि 72% NTSC colour accuracy आपको देता है। 300 निट्स का पैनल आपको देखने को मिलता है। डिस्प्ले का जो एस्पेक्ट रेशियो है फ्रेंड्स वो यहाँ पे 16:10 कर दिया गया है, ये बात आप लोग याद रखिए। ये डिस्प्ले डॉल्बी विजन सपोर्ट करती हैं। 3 पोर्ट्स आपको जो है फ्रेंड्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, 3 टाइप सी पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि थंडरबोल्ट 4 सपोर्ट करते हैं। वाईफाई 6 का आपको सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है विद ब्लूटूथ 5, 2 what के डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस जो है स्पीकर्स आपको देखने को मिलते हैं। और बैटरी साइज जो है 50 वॉट आवर है, जो कि लेनोवो क्लेम कर रही है फ्रेंड्स की आपको जो है कहीं ना कहीं 15 आवर्स का वीडियो प्लेबैक देखने को मिल जाएगा। उसके साथ में जो है 13 आवर्स का ऑल डे यूज आप लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा। ये TUV सर्टिफाइड आई डिस्प्ले जो है दोस्तों आप लोगों को देखने को मिल जाती है, that means eye care is there. Rapid charge आपको देखने को मिलता है 15 मिनट्स में आप 2 आवर्स का जो है बैटरी बैकअप ले सकते हैं with the help of rapid charge. Availability की बात करूं तो ऑल ओवर द वर्ल्ड इसकी अवेलेबिलिटी जो दोस्तों है, जब फर्स्ट वेव जो लॉन्च हुई है दोस्तों उसमें मिड अक्टूबर है, और जहां तक मैं इसके प्रीवियस सिनारियो की बात करूं इंडिया में इसकी availability just around November end तक आपको देखने को मिल जाएगी। Amazon एलेक्सा आपको सपोर्ट देखने को मिलता है दोस्तों, आईआर कैमरा है विद विंडोज हेलो फीचर। और जहां तक बात करूं एआई फीचर्स की तो आपको यहाँ पे Lenovo स्मार्ट असिस्ट देखने को मिलता है, जो कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का जो एक्सपीरियंस है दोस्तों काफी अच्छा बना देता है। ग्लैंस एक सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि जैसे ही आप स्क्रीन से दोस्तों अलग अपनी नजर हटाएंगे तो स्क्रीन आपकी जो है ब्लर हो जाएगी। और जैसे ही और कुछ डिटेल्स आती है फ्रेंड्स मुझे, मैं जो है आप लोगों को बताऊंगा इसके बारे में। Thank you, have a nice day.